इस video में हम सीखने वाले हैं कि एडोब premier Pro में जो video की editing होती है वो किस प्रकार से की जाती है। तो इसमें हम बेसिक टूल्स जो यूज में लाएंगे उनका नाम है रेजर और trimtool और कटिंग और सिलेक्शन ऑफ रिपल। तो हम premier Pro को ओपन कर लेते हैं। को ओपन करेंगे तो कुछ इस प्रकार से इंटरफेस ओपन होगा और इसके बाद आपको फाइल्स में जाना है। यहाँ से आपको न्यू प्रोजेक्ट पे क्लिक कर देना है और यहाँ से प्रोजेक्ट पे क्लिक करना है। यहाँ से आपको अपने प्रोजेक्ट का नेम चूज कर लेना है। जैसे मैं ट्रेनिंग यहाँ पे लिख लेता हूँ और इसके बाद एंटर कर देना है। कुछ इस प्रकार से इंटरफेस ओपन हो जाएगा। आपको यहाँ पे एक video को इंपोर्ट करना है। जैसे कि मैं यहाँ से एक video को इंपोर्ट कर लेता हूँ। और अगर आपने मेरी इससे पहले वाली video नहीं देखी है तो उसको भी देख लेना, क्योंकि मैंने उसमें बेसिक्स किस प्रकार से हम इंपोर्ट, एक्सपोर्ट और बेसिक सेटिंग्स होती है उनके बारे में बताया है। तो मैं अब यहाँ से इस video को सेलेक्ट कर लेता हूँ। यहाँ पे डबल क्लिक कर देना है। अब यहाँ पे जो video है वो यहाँ पे आ चुकी है। कर्सर लेके जाना है और राइट क्लिक को प्रेस करके ड्रैग कर देना है टाइमलाइन की ओर और, यहाँ पे आपको कर्सर को ड्रॉप कर देना है। कुछ इस प्रकार से आपकी video और ऑडियो फाइल्स दोनों सेपरेट हो जाएंगे। यहाँ पे सबसे ऊपर वाली video फाइल है और नीचे वाली ऑडियो फाइल है। अब आपको इस ऑडियो और video फाइल को थोड़ा सा बड़ा करना है, तो इसके लिए आपको यहाँ पे क्लिक करना है और इसको छोटा कर देना है यहाँ से, कुछ इस प्रकार से। या फिर दूसरा शॉर्टकट है, अगर आप इस लाइन के ऊपर कर्सर को ले जाएंगे और स्क्रॉल अप डाउन करेंगे तो यहाँ से इसकी साइज कम ज़्यादा हो जाएगा, जैसे कि अभी देख सकते हैं आप। अब हम इसकी हाइट को थोड़ा कम ज़्यादा कर लेते हैं, थोड़ा सा बढ़ा लेते हैं। video फाइल की भी हाइट को थोड़ा इंक्रीज कर लेते हैं यहाँ से, कुछ इस प्रकार से। अब अगर आपको इस टाइमलाइन को लेफ्ट या राइट मूव कराना है तो आपको video या ऑडियो फाइल के ऊपर इस कर्सर को ले जाना होगा और यहाँ से स्क्रॉल करना होगा कुछ इस प्रकार से। अब हमें इस पार्ट को यहाँ से लेकर यहाँ तक डिलीट करना है, क्योंकि यहाँ पे हमने कुछ भी नहीं बोला है। तो आपको रेजर टूल पे जाना पड़ेगा। इसके लिए वहाँ पे क्लिक करना है जहाँ तक आप इसको रिमूव करना चाहते हैं। यहाँ से आपको क्लिक कर देना है एक बार और इसके बाद सिलेक्शन टूल पे जाना है। अब आपको इस वाले एरिया को सेलेक्ट करना है डिलीट करने के लिए, तो यहाँ पे एक बार क्लिक करेंगे, अपने कीबोर्ड में डिलीट प्रेस करेंगे तो ये वाली क्लिप जो होगी डिलीट हो जाएगी। अब आपको इस रिपल को डिलीट करना है, यहाँ से लेकर यहाँ तक जो खाली एरिया है इसको डिलीट करना है, तो इसके लिए यहाँ पे डिलीट पे क्लिक कर देना है। कुछ इस प्रकार से डिलीट हो जाएगा यहाँ से। अब अगर आप कहीं मिडल पे कुछ बोलना भूल जाते हैं या फिर कुछ गलत बोल देते हैं तो उसको अगर आपको डिलीट करना है तो यहाँ से आपको रेजर टूल को सेलेक्ट करना है। जैसे कि मैं इसको रिमूव कर देता हूँ यहाँ से, यहाँ से लेकर यहाँ तक क्लिक किया, सिलेक्शन टूल पे गए।
और क्लिक किया इस क्लिप पे, डिलीट बटन दबाया और यहाँ से फिर से एक बार क्लिक किया और फिर डिलीट कर दिया। तो इस प्रकार से हम इसको डिलीट कर सकते हैं। अब अगर हम trimtool की बात करें तो आपको उस क्लिप पे क्लिक कर देना है जिसको आप ट्रिम करना चाहते हैं, मतलब कि आपको video के एंड से या फिर स्टार्ट से ट्रिम करना है, मतलब उसको हटा देना है। तो यहाँ पे आपको थर्ड नंबर टूल पे जाना पड़ेगा और इसमें लेके आएंगे आप इसको, यहाँ से इसको राइट को मूव कराएंगे कुछ इस प्रकार से, छोड़ देंगे तो उतना पार्ट जो होगा वो डिलीट हो जाएगा। अगर कुछ इस प्रकार से यहाँ भी तो यहाँ से भी आप डिलीट हो जाएगा ऐसे। अब अगर आपको अपनी video में कहीं पे टेक्स्ट लिखना है तो टी पे क्लिक कर देना है और उसके बाद video पे क्लिक करना है जहाँ पे आप टेक्स्ट लिखना चाहते हैं, जैसे कि यहाँ पे मुझे लिखना है और इसके बाद टाइपिंग करनी है यहाँ से, जैसे मैं राइट लिख देता हूँ कुछ इस प्रकार से, यहाँ पे राइट लिखा हुआ दिख रहा है आपको। अब इसको अगर आपको फॉरवर्ड या फिर बैकवर्ड या फिर ऊपर नीचे करना है तो इसको भी कर सकते हैं आप। यहाँ से इफेक्ट कंट्रोल में जाएंगे, टेक्स्ट में जाएंगे, मोशन पे यहाँ पे देखेंगे तो आप यहाँ से स्केल, स्केल को भी कर सकते हैं, इसको कम ज़्यादा कुछ इस प्रकार से। और अगर आपको इसको रोटेट करना है तो रोटेट भी कर सकते हैं, जैसे कि ये अपवर्ड डायरेक्शन में या फिर किसी भी डायरेक्शन में इसको रोटेट भी कर सकते हैं किसी भी एंगल पे। अब नेक्स्ट ऑप्शन आता है ओपेसिटी, मतलब कि आपका जो लिखा हुआ टेक्स्ट है उसका कलर आप कितना रखना चाहते हैं, आपको ओपेसिटी पे क्लिक कर देना है और यहाँ से आपको ये 96% जहाँ पे लिखा आ रहा है वहाँ पे जाना है। इसके बाद इसको कम ज़्यादा कर देना है। जैसे यहाँ पे अगर आप क्लिक करेंगे, यहाँ पे मैं जैसे लिख देता हूँ 80%, तो एंटर करना है, 80% हो जाएगा। या फिर यहाँ पे आप 50% रखना चाहते हैं तो 50 करेंगे और एंटर कर देंगे तो 50% आपकी जो टेक्स्ट की ओपेसिटी होगी वो रह जाएगी। तो इस प्रकार से हम basic एडिटिंग्स करते हैं अपने premier Pro software में। तो आज की video में इतना ही, और नेक्स्ट video में हमारे साथ बने रहने के लिए हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर लें और बेल आइकन दबा दें ताकि नेक्स्ट video का नोटिफिकेशन आप तक सबसे पहले पहुंच जाए।